हम लोग डिस्कस करेंगे प्रिस्कर आर्किटेक्चर प्राइज के बारे में। तो इस प्राइज से जुड़ी कुछ इंपॉर्टेंट चीजों को जानेंगे, बहुत ध्यान से सुनिएगा। तो सबसे पहली बात तो ये प्राइज हर साल दिया जाता है, राइट, प्रतिवर्ष ये प्राइज दिया जाता है और ये एक लिविंग आर्किटेक्ट को, जीवित वास्तुकार को ये प्राइज दिया जाता है। उसके, अ, विश्व स्तरीय उल्लेखनीय योगदान हेतु हर साल ये प्राइज जो है वो एक लिविंग आर्किटेक्ट को दिया जाता है, राइट। और इस प्राइज का फाउंडेशन हुआ था 1979 में, राइट, 1979 में एक्चुअल इसका फाउंडेशन हुआ था। कई जगह पर 1978 भी लिखा हुआ है, बट 1979 में हुआ था, ध्यान में रखना। जे ए प्रिस्कर और उनकी वाइफ कैंडी के द्वारा इसका फाउंडेशन किया गया था और इस प्राइज को फंडिंग प्रोवाइड की जाती है प्रिस्कर फैमिली के द्वारा और स्पॉन्सर किया गया है इस प्राइज को हयात फाउंडेशन के द्वारा। ये one of the world's premier architecture prize के तौर पर माना जाता है, कंसिडर किया जाता है। इवन इसे नोबेल प्राइज ऑफ आर्किटेक्चर के तौर पर भी रेफर किया जाता है। काफी इंपॉर्टेंट चीज है ये, किसी प्राइज को नोबेल प्राइज का दर्जा दिया जा रहा है, यानी कि पूरे दुनिया भर का सबसे प्रीमियर प्राइज है ये, राइट। तो याद रखना कि किस प्राइज को नोबेल प्राइज ऑफ आर्किटेक्चर का दर्जा मिला हुआ है, तो प्रिस्कर प्राइज आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। और अभी ये टॉपिक न्यूज में इसलिए क्योंकि social housing architect Annie Lacton और जीन फिलिप वेसल, जो कि French studio Lacton and Vassal के फाउंडर्स हैं, उन्हें 2021 का प्रिस्कर आर्किटेक्चर प्राइज का विजेता घोषित किया गया है। That's why ये टॉपिक न्यूज में था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं प्रिस्कर आर्किटेक्चर प्राइज से रिलेटेड, जो कि आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है। और पेपर वन से रिलेटेड सिर्फ एक ही टॉपिक था। Now we will move on to paper two. हम लोग डिस्कस करेंगे सामर कैंपेन के बारे में। सामर कैंपेन, तो किस पर्टिकुलर स्टेट का ये कैंपेन है, डायरेक्टली यहां से क्वेश्चन उठेगा, तो आपको ध्यान में रखना है झारखंड सरकार का, झारखंड सरकार का ये कैंपेन है। झारखंड सरकार ने अनाउंस किया है सामर कैंपेन को, और सामर का फुल फॉर्म है strategic action for alleviation of malnutrition and anaemia reduction. तो एनीमिया को रिड्यूस करने के लिए, मालन्यूट्रिशन यानी कि कुपोषण, उसको रिड्यूस करने के लिए ये कैंपेन है, राइट। कि झारखंड के अंदर मालन्यूट्रिशन की जो प्रॉब्लम है, एनीमिया की जो प्रॉब्लम है, उसको रिड्यूस करने का कैंपेन है, याद रखना। ये कैंपेन का मेन पर्पस ये है, पहली बात तो आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी कौन सी महिलाओं को एनीमिया की प्रॉब्लम है और कौन से कौन से बच्चे कुपोषण से जूझ रहे हैं, कुपोषित हैं कौन से कौन से बच्चे, मालन्यूट्रिशन बच्चों में हमें देखने को मिल रहा है, यानी कि पर्याप्त न्यूट्रिशन बच्चों को नहीं मिल रहा है झारखंड के अंदर। इसको देखना और काफी सारे डिपार्टमेंट्स उनको साथ में लेकर आना, जिससे कि इफेक्टिवली डील किया जा सके झारखंड के अंदर माल न्यूट्रिशन और एनीमिया की प्रॉब्लम से, क्योंकि माल न्यूट्रिशन झारखंड के अंदर बहुत ज्यादा हमें देखने को मिल रही है। और सामर जो है गाइज ये लॉन्च किया गया है 1000 डेज टारगेट्स के लिए, 1000 दिनों के लिए इसको लॉन्च किया गया है और हर साल इसका सर्वे भी जो है वो निकाला जाएगा जो कि इसकी प्रोग्रेस को ट्रैक करेगा, राइट, कि कितना कार्य जो है वो चल रहा है इस सामर कैंपेन के अंदर माल न्यूट्रिशन और एनीमिया को रिड्यूस करने का। तो उसको ट्रैक करने के लिए भी हर साल सर्वे जो है वो कंडक्ट किया जाएगा। तो ये वाली चीज यहाँ पर बताई जा रही है जिसके बारे में आप लोग को बेसिक सा आइडिया होना चाहिए सामर कैंपेन के बारे में। अब डिस्कस करेंगे constitution scheduled caste order amendment bill 2021 के बारे में। तो अभी रिसेंटली ये बिल लोकसभा में पास हुआ है। इस बिल का मेन फोकस ये है कि, कि सात कास्ट, कौन सी कौन सी कास्ट, देवेंद्र, कोलाथन, कदियान, कल्लाड़ी, कुदुम्बन, पल्लन, पन्नाड़ी और वथीरियान, तो ये सात कास्ट हैं, उनको एक कास्ट में डालने की बात की जा रही है, जिस कास्ट का नाम होगा देवेंद्र कुला वेल्लर्स। तो देवेंद्र कुला वेल्लर्स जो है उसके अंदर शामिल किया जा रहा है सात कास्ट को टोटल, सिवाय कुछ पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट्स को छोड़कर तमिलनाडु की, स्पेशली जो कुछ तटीय डिस्ट्रिक्ट हम लोग को कोस्टल डिस्ट्रिक्ट जो देखने को मिलती हैं तमिलनाडु की, तो सिर्फ कुछ उनको छोड़कर बाकी सब जितनी भी ये सात कास्ट हैं उनको इंक्लूड किया जा रहा है एक कास्ट में जिसका नाम है देवेंद्र कुला वेल्लर। कहां पर? तमिलनाडु के अंदर। तो देखो क्वेश्चन कहां से उठेगा इस टॉपिक में कि ये कास्ट आपसे पूछ ली जाएगी कि ये फलाना कास्ट का बस थोड़ा सा नाम ध्यान में रखना और सिर्फ ये चीज ध्यान में रखना कि ये कास्ट जो है वो कहाँ की है, तो तमिलनाडु आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, that's it इस टॉपिक से रिलेटेड। तो लोकसभा में अभी ये बिल पास हुआ है, constitution scheduled caste order amendment bill 2021। अब बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत ध्यान से इस टॉपिक को सुनिएगा। हम लोग डिस्कस करेंगे Indian Ocean border dispute between Kenya and Somalia. सबसे पहली चीज तो क्या बात हो रही है, केनिया और सोमालिया के बीच में इंडियन ओशियन बॉर्डर डिस्प्यूट है। ये क्या है तो इसको मैं आपको समझाता हूं। इसके लिए आपको थोड़ा सा मैप पता होना चाहिए केनिया और सोमालिया का। तो केनिया और सोमालिया में आप देखेंगे गाइस तो ये अफ्रीका में आपको ये दो कंट्रीज दिखाई देंगी, केनिया और सोमालिया, एक दूसरे के बगल में ये कंट्री है। ये कंट्री आपस में लैंड बाउंड्री शेयर करती है, ठीक है। अब ये जो टॉपिक है ये किससे रिलेटेड है, कौन से डिस्प्यूट से रिलेटेड, इंडियन ओशियन डिस्प्यूट से रिलेटेड ये टॉपिक है, ठीक है। इंडियन ओशियन डिस्प्यूट कि जो ओशियन का जो हिस्सा होगा उसका डिस्प्यूट है कि ओशन किसके कंट्रोल में कितना आएगा। जैसे कि गाइस आपको पता होगा कि एक कंट्री का जो सामने वाला जो पानी का एरिया होता है, राइट, सामने वाला पानी का एरिया वो उसके कंट्रोल में आता है। कहां तक कंट्रोल में आता है? 200 नॉटिकल माइल्स तक के कंट्रोल में आता है। इस चीज के बारे में हमें पता लगता है United Nations Convention on the Law of Sea से। तो इसे Law of the Sea Convention या फिर Law of the Sea Treaty कहा जाता है। ये एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो कि थर्ड यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस के दौरान हमें देखने को मिला था। Law of the Sea UNCLOS 3 के दौरान देखने को मिला था। 1973 और 1982 में ये हुआ था। ये मेन फोकस करता है कि समुद्र के मैरीटाइम लॉज जो होंगे वो क्या होंगे, इसकी बात करता है। इसमें हमें एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन देखने को मिलता है जो ये कहता है कि 200 नॉटिकल माइल्स यानी कि 370 किलोमीटर या 230 miles, right, from the base line, यानी कि एक कंट्री की जो बेस लाइन होती है, राइट, मतलब कि एक कोस्टल नेशन जो होती है, एक कंट्री जो होती है समुद्र के साथ जो अपनी बाउंड्री शेयर कर रही होती है, तो उस कंट्री के पास एक्सप्लॉइटेशन राइट्स होते हैं नेचुरल रिसोर्सेज के 200 नॉटिकल माइल्स तक। मतलब कि उस कंट्री के सामने 200 नॉटिकल माइल्स तक का जो समुद्री एरिया है तो उसके अंदर कितने मिनरल्स होंगे, कहां पर जो भी मिनरल्स होंगे, चाहे तेल हो या फिर कोई भी रिच नेचुरल रिसोर्स मिनरल्स वगैरह अगर वहां पर पाए जा रहे हैं तो उस पर पूरा हक जो होगा वो उसी देश का होगा जिसके सामने ये समुद्र है, 200 नॉटिकल माइल्स तक का। ठीक है, तो केनिया और सोमालिया के बीच में इशू यहीं से हम लोग को देखने को मिल रहा है। वो क्या है अभी आप आसानी से समझ जाओगे, इसलिए मैंने आपको ये थोड़ा सा कानून के बारे में भी एक्सप्लेन करके बताया, जिससे कि आपकी एक टॉपिक से रिलेटेड 360 डिग्री में पूरे कंसेप्ट अच्छे से क्लियर रहे। तो देखो वापस आ जाते हैं टॉपिक पे। मैंने आपको क्या बताया, इंडियन ओशियन बॉर्डर का डिस्प्यूट है। ये डिस्प्यूट जो है वो ये कह रहा है कि किस कंट्री के सामने वाला जो पानी जो होगा वो कौन सा होगा। अब यहां पर ये प्रॉब्लम जो उठी है ना, ये कहां से उठी है, तो ये सोमालिया की बाउंड्री से उठी है। अगर आप सोमालिया की लैंड बॉर्डर को देखेंगे बहुत ध्यान से तो आपको सोमालिया और केनिया की लैंड बॉर्डर आप देखेंगे तो ये इस प्रकार से आपको लैंड बॉर्डर दिखाई दे रही है, जो कि नीचे की तरफ थोड़ा सा जा रही है। ठीक है, कहां की तरफ जा रही है, साउथ ईस्ट की तरफ जा रही है। अब इससे प्रॉब्लम क्या हो रही है, अब देखो केनिया जो है, अगर केनिया की हम लोग वो वाली बॉर्डर को देखें दूसरी तरफ वाली तंजानिया के साथ जो अपनी बाउंड्री शेयर करती है केनिया, तो इससे क्या हो रहा है, इससे इसका जो अधिकार है, जैसे कि अगर हम मान लेते हैं, क्योंकि सोमालिया का कहना है कि जैसी जमीन की बॉर्डर जिस डायरेक्शन में जा रही है, यानी कि, अ, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में जो जा रही है, राइट बॉर्डर, तो उसी डायरेक्शन में जो है वो मैरीटाइम लाइन भी खींची जाए, मैरीटाइम बॉर्डर भी बनाई जाए, राइट, यानी कि इंडियन ओशन पर समुद्री बॉर्डर भी उसी लाइन पर बनाई जाए। मतलब कि सोमालिया कह रहा है कि सोमालिया का जो अधिकार जो होगा वो इस मैरीटाइम एरिया वाली बॉर्डर तक होगा। बट केनिया के पास प्रॉब्लम क्या आ रही है, अब केनिया की जो मैरीटाइम बॉर्डर जो है वो देखो आप रिड्यूस होती जा रही है, क्योंकि एक हम लोग को ट्रायंगल शेप यहां पर नजर आ रहा है। ठीक है, इस प्रकार से ट्रायंगल शेप हमें नजर आ रहा है और वो रिड्यूस होती जा रही है।
उसकी बॉर्डर्स, राइट, केनिया की। तो केनिया क्या कह रहा है, केनिया बोल रहा है कि भैया इसको इस तरीके से लाइन मत ड्रॉ करो, इस तरीके से मत खींचो, इसको आप जिस प्रकार से इक्वेटर जो जाती है ना, इक्वेटर बिल्कुल सीधी हम लोग को लैटिट्यूड देखने को मिलती है। अब एक और चीज मैं आपको समझाता हूँ, कई बार स्टूडेंट्स इसमें भी कंफ्यूज होते हैं कि लॉन्जिट्यूड लाइन कौन सी होती है, लैटिट्यूड लाइन कौन सी होती है। तो इसको अभी के भी एक चीज मैं आपको बता दूं, बताऊंगा जिससे कि हमेशा के लिए आप लैटिट्यूड और लॉन्जिट्यूड में कभी भी कंफ्यूज नहीं होगे। सिंपल सी बात ये ध्यान में रखना, जैसे कि जो ये लाइन जो है वो टेढ़ी हम लोग को नजर आती है, जैसे कि इक्वेटर है, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये सब क्या है, लैटिट्यूड है। आप देखो तो ये लाइन जो है वो लेटी हुई है, तो जो लेटी हुई लाइन होती है, हम लेटते हैं सोते हैं तो हम लोग बिल्कुल ऐसे जो है वो सीधा होकर सोते हैं, राइट। तो लेटीट्यूड जो होती है, खड़ा होता है इंसान तो बिल्कुल इस प्रकार से खड़ा होता है, लेटा होता है तो ऐसे टेढ़ा होकर लेट जाता है, राइट। तो ये जो लाइन जो होती है वो लेटी हुई होती है, वो हमेशा लैटिट्यूड कहलाती है। जब एक लाइन जो आपको पता लग गया लैटिट्यूड है तो दूसरी लॉन्जिट्यूड रहेगी। तो इस प्रकार से आप थोड़ा सा चीजों को ट्रिक है याद रखने की कोशिश करना। तो वापस बैक टू द टॉपिक आ जाते हैं। तो टॉपिक में हमें क्या चीज देखने को मिल रही है कि सोमालिया बोल रहा है कि जिस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में लैंड की बॉर्डर है, राइट, यानी कि, अ, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में, तो उसी डायरेक्शन में समुद्र की बॉर्डर भी बनाई जाए। बट केनिया बोल रहा है कि नहीं यार ऐसा मत करो, जिस डायरेक्शन पे इक्वेटर है, राइट, इक्वेटर जा रहा है उस डायरेक्शन में बनाओ। मतलब कि केनिया चाह रहा है कि भाई मुझे थोड़ा ये वाला एरिया जो है वो दे दो, राइट, ये वाला एरिया मुझे दे दो। तो डिस्प्यूट इसी एरिया के ऊपर चल रहा है पूरा का पूरा, राइट, ये वाला एरिया के ऊपर चल रहा है, जहां पर, अ, ये बोल रहा है, अ, सोमालिया बोल रहा है कि इसका जो एरिया आएगा वो ये वाला एरिया भी इसमें कवर्ड होगा, और केनिया बोल रहा है कि नहीं मेरे पास जो एरिया आएगा वो ये वाला एरिया भी होगा, राइट। तो ऐसा एक इशू हम लोग को इस प्रकार से देखने को मिला। समझ में आया कि क्या इशू है? इस इशू को बस आपको थोड़ा सा समझना था और कुछ नहीं। और ये इशू की शुरुआत ही यहां से हो रही है हम लोग को, लैंड बाउंड्री से हो रही है सीधे सीधे। दो चीज बस आप ध्यान में रखो कि ये आप इन लोग की बॉर्डर देखो आप, तो सोमालिया बोल रहा है कि जिस, जिस लाइन पे, जिस डायरेक्शन पे लैंड बॉर्डर जा रही है उसी डायरेक्शन पे मैरीटाइम बॉर्डर भी होनी चाहिए। और सोमालिया बोल रहा है ऐसा मत करो, इससे मेरे पास जो है वो बहुत दिक्कत आ जाएगी, मेरे पास तो बहुत ही कम जो है वो एक्सप्लॉइट करने के लिए नेचुरल रिसोर्सेज बच जाएंगे। तो केनिया बोल रहा है कि नहीं यार इसको सीधे डायरेक्शन में खींच दो। तो पूरा मामला जो चल रहा है दोनों कंट्री के बीच में वो इस शेडो एरिया के ऊपर चल रहा है, राइट, इस ट्रायंगल वाले एरिया के ऊपर चल रहा है और कुछ नहीं। तो ये वाली चीज बस आप लोग को इससे रिलेटेड थोड़ी सी पता होनी चाहिए। अब मैं आपको थ्योरी में बता देता हूँ पूरे टॉपिक को, तो यही है इशू। और अच्छा एक चीज और जान लो कि क्यों इन लोग, अब देखो सोमालिया को अगर आप गौर से देखोगे तो सोमालिया के पास तो ऑलरेडी एक बहुत विशाल हम लोग को देखने को मिल रहा है, राइट, मैरीटाइम रिसोर्स उसके पास बहुत विशाल है, बहुत बड़ा है, बट केनिया के पास बहुत ही छोटा सा है, पिद्दी सा है। बट फिर भी इस एरिया पर, छोटे से एरिया पर क्यों लड़ रही हैं दोनों कंट्रीज? कहने को तो आप ये बोल सकते हो कि अरे यार सोमालिया को दे देना चाहिए, तो नहीं है, ऐसा नहीं होता। जैसे कि कश्मीर का जो मुद्दा चल रहा है इंडिया और पाकिस्तान के बीच में, हम लोग क्या बोलेंगे कि इंडिया के पास तो इतना बड़ा एरिया है ऑलरेडी, इतना छोटा सा एरिया पाकिस्तान को दे देंगे तो क्या बिगड़ जाएगा? बिगड़ जाएगा। हम अपने एरिया कैसे दे दें? आप अपने घर पे, आपके घर के सामने जो है मान लो कि आपकी पार्किंग है, आपने उस पार्किंग के लिए पैसा दे रखा है, कोई और वहां पर आकर अपनी कार पार्क कर दे और वहीं पर रेगुलर बेसिस पर कार पार्क करे और हक जमा ले कि भी मेरी पार्किंग है ये, तो आप क्या ऐसे ही जाने दोगे सामने वाले को, राइट? नहीं, नहीं करोगे ना, आप तो लड़ोगे ना अपने हक के लिए कि भाई मेरी जमीन है, भाई मुझे चाहिए वो, क्योंकि आपका एरिया है वो। अब कोई भी इंसान अपने एरिया को ऐसे ही जाने नहीं देता और उसके पीछे एक इकोनॉमिक वैल्यू भी जुड़ी होती है। किस प्रकार की इकोनॉमिक वैल्यू? तो देखो ऐसा माना जा रहा है कि ये, ये वाला जो डिस्प्यूटेड एरिया जो चल रहा है ना, ट्रायंगुलर वाला एरिया जो हमें डिस्प्यूटेड एरिया देखने को मिल रहा है, जिस पर दोनों कंट्री जो है वो लड़ रही हैं, राइट, कि किसका होगा ये एरिया। तो ये जो डिस्प्यूटेड एरिया है इस पर कहा जा रहा है कि ऑयल रिसोर्सेज होने की भी संभावना है। अब तेल जो है वो ब्लैक गोल्ड कहलाता है, आपको सभी को पता है, तो बहुत पैसा मिलता है तेल से। तो वो इस, ये भी एक कारण है कि यहाँ पर रिच नेचुरल रिसोर्स है जिसके कारण से दोनों कंट्री लड़ रही हैं। तो ये एक डिटेल और आपको अच्छे से पता होना चाहिए। अब मैं आपको इसकी थोड़ी सी थ्योरी पे ले जाता हूँ, थ्योरी पे आपको समझा देता हूँ जैसे कि और बेटर तरीके से आपको ये टॉपिक क्लियर हो जाए। तो अभी ये टॉपिक इसलिए न्यूज़ में आया था कि तो केनिया ने ये कहा है कि अब international court of justice ICJ की किसी भी प्रोसीडिंग में, किसी भी का, कार्रवाई में केनिया अब पार्टिसिपेट नहीं करेगी। मतलब उसने कहा कि भाई मुझे नहीं केस नहीं लड़ना अभी और, राइट। वो इसलिए उसने कह दिया क्योंकि होता है ना कि यार केस लंबे समय तक चलता है, सामने वाला परेशान हो जाता है। अब वो बोल रहा है कि मैं तो हक जमाऊंगा, चाहे किसको जो करना है कर लो। तो एक तरह से उसने जो है वो एक जो है वो इस प्रकार का एटीट्यूड लेकर आ गया कि भाई मेरा है, मेरा हक तो मैं अपने हिसाब से ले ही लूंगा, मुझे जरूरत नहीं कोई कोर्ट कचहरी की, और मैं अपना हक तो अपने हिसाब से ले लूंगा। तो वो इस प्रकार की उस अप्रोच में आ गया केनिया और कुछ नहीं। तो इसने अभी ये टॉपिक न्यूज में से आया था क्योंकि इसने कहा कि ये कोई भी पर्टिकुलर प्रोसीडिंग में पार्टिसिपेट नहीं करेगा। बट ये चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। मेन चीज़ ये है कि इशू क्या था सोमालिया के साथ इनका। तो मेन पॉइंट ऑफ डिसएग्रीमेंट जो है ये हमें दोनों नेबर्स के बीच में, केनिया और सोमालिया के बीच में देखने को मिल रहा है कि मैरीटाइम बाउंड्री का डायरेक्शन जो इंडियन ओशियन की तरफ है वो किस तरफ एक्सटेंड होगा। जैसे मैंने आपको बताया कि सोमालिया बोल रहा है साउथ ईस्ट पे ले जाओ, केनिया बोल रहा है कि जिस डायरेक्शन में इक्वेटर जाती है यानी कि लैटिट्यूड, तो वहां पर ले जाओ। तो वो पूरा एरिया जो है वो डिस्प्यूट का ये ट्रायंगुलर एरिया हमें देखने को मिल रहा है, राइट। तो डिस्प्यूटेड एरिया कौन सा है? तो according to Somalia sea border should be an extension of the same direction in which the land border runs. तो मैंने अभी आपको स्टार्टिंग ही इससे करी थी कि आप देखो कि केनिया और सोमालिया की लैंड बॉर्डर कहां पर है, तो लैंड बॉर्डर यहां पर आके अटक रही है। सोमालिया ने बोला कि जिस डायरेक्शन पे लैंड बॉर्डर जा रही है उसी डायरेक्शन पे आप मैरीटाइम बाउंड्री भी जो है वो बना दो, ठीक है। As it approaches the Indian Ocean, यानी कि लैंड बॉर्डर बॉर्डर जिस तरफ, जिस डायरेक्शन पे इंडियन ओशन की तरफ अप्रोच कर रही है उसी डायरेक्शन पे उसको एक्सटेंड कर दो towards south east, south east की तरफ। केनिया का कहना है, आर्ग्यू किया केनिया ने कि नहीं यार इसको ऐसा करो कि इसको आप थोड़ा सा मोड़ दो, 45 डिग्री इस पे टर्न ले लो आप समुद्र की तरफ और लैटिट्यूडनल डायरेक्शन की तरफ ले जाओ, यानी कि पैरेलल टू इक्वेटर, इक्वेटर जिस तरफ जाती है उसके पैरेलल में ही ले जाओ आप, लैटिट्यूड में ले जाओ, राइट। और such an agreement would be advantageous for Kenya. तो इससे केनिया का फायदा होगा क्योंकि हम देख ही रहे हैं कि केनिया की जो 200 नॉटिकल माइल्स तक का जो के, केनिया जो एंजॉय करेगी मैरीटाइम उसको, यानी कि मैरीटाइम एरिया को, तो वो उसका एक्चुअली में अगर अकॉर्डिंग टू सोमाल, सोमालिया चलें और केनिया की अगर ये वाली बॉर्डर को भी इसी प्रकार से आगे स्ट्रेच कर दें तो क्या हो रहा है, धीरे धीरे करके केनिया का जो एरिया हो रहा है वो कम होता जा रहा है। बट इस तरफ ले जाएंगे तो उसके पास वास्ट एरिया होगा, राइट, अब नेचुरल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करने का, तो ये वाली बात है। तो उससे केनिया का फायदा होगा अगर पैरेलल की तरफ ले जाया जाए तो, राइट, जिसकी कोस्ट लाइन हम लोग को 536 किलोमीटर की देखने को मिलती है और ये 6 गुना ज्यादा कम है, स्मॉलर है सोमालिया की कोस्ट लाइन के। सोमालिया की कोस्ट लाइन 3333 किलोमीटर की हमें देखने को मिलती है, क्योंकि बहुत बड़ी उसकी कोस्ट लाइन हमें नजर आ रही है। तो ये एरिया इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? तो ये जो ट्रायंगुलर एरिया जिस पर पूरा डिस्प्यूट चल रहा है, राइट, ये 1.6 लाख किलोमीटर स्क्वायर का एक बड़ा एरिया है, राइट, जहां पर बताया जा रहा है कि काफी रिच मरीन रिजर्व है, जैसा मैंने अभी आपको समझाया, और कहा जाता है कि यहां पर ऑयल और गैस के डिपॉजिट भी है, यानी कि ब्लैक गोल्ड है, राइट, तो इसलिए वो लड़ रहे हैं दोनों कंट्रीज मिलकर। तो ये था पूरा मामला जिसकी एक आपको बहुत अच्छी अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। अब गाइस बताया जा रहा है कि ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के एक डिसीजन के ऊपर स्टे लगा दिया है। हाई कोर्ट का डिसीजन था कि जो एडेड पब्लिक स्कूल टीचर्स होते हैं, यानी कि जिन स्कूल्स को सरकार की सहायता मिलती है, फंडिंग मिलती है, तो ऐसे स्कूल्स एडेड स्कूल्स कहता, कहलाते हैं। तो एडेड स्कूल्स के जो टीचर्स हैं तो उनको पोल कॉन्टेस्ट करने से, यानी कि इलेक्शन लड़ने से जो है वो रोक लगा दी थी हाई कोर्ट ने, राइट, कि हाई कोर्ट ने ये कहा था कि एडेड स्कूल के टीचर जो है वो इलेक्शन नहीं लड़ सकते, राइट। तो इस डिसीजन को, हाई कोर्ट के इस डिसीजन को रोक दिया है, उस पर स्टे लगा दिया है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने। तो इसको लेकर पूरा टॉपिक हमें देखने को मिल रहा है, तो इस चीज को समझेंगे। तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने स्टे लगा दिया है केरला हाई कोर्ट के डिसीजन के ऊपर। वही चीज मैंने आपको बताई थी कि जो एडेड स्कूल के टीचर्स और नॉन टीचिंग स्टाफ जो है वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज में एंगेज नहीं हो सकते, ना ही असेंबली इलेक्शंस लड़ सकते हैं। तो पूरा मुद्दा क्या था? तो हाई कोर्ट ने डिक्लेयर किया था section 2 clause 4 legislative assembly removal of disqualification act of 1951 को, जिसके थ्रू अलाउ किया गया था एडेड स्कूल टीचर्स को कि वो लेजिस्लेचर्स बन सकते हैं, विधायक बन सकते हैं। तो इस पर्टिकुलर कानून के सेक्शन 2 क्लॉज 4 को अनकॉन्स्टिट्यूशनल हाई कोर्ट ने डिक्लेयर कर दिया था, मतलब कि अलाउ नहीं किया था स्कूल टीचर्स को कि वो लेजिस्लेचर्स बन जाए। तो ये चीज हमें इस प्रकार की देखने को मिली थी। और पेटिशनर ने हाई कोर्ट में ये चैलेंज किया था 1951 के कानून को, लॉ को, कि जो भी स्कूल के टीचर्स हैं अगर उनके ऊपर स्टे लगा दिया जाएगा कि वो पॉलिटिकल पार्टीज में एंगेज नहीं होंगे तो एजुकेशन की क्वालिटी इंप्रूव हो सकेगी, राइट। इनका मेनली ये कहना था कि स्कूल टीचर्स अगर पॉलिटिकल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व हो जाएंगे, विधायक बन जाएंगे, लेजिस्लेचर्स की तरफ आगे अपना माइंडसेट जो है वो आगे बढ़ाएंगे, राइट, कि अपने करियर को लेजिस्लेचर्स के तौर पर बनाने की कोशिश करने लगेंगे तो उससे वो एजुकेशन की क्वालिटी को हैम्पर कर देंगे, यानी कि फिर वो प्रॉपर एजुकेशन पर ध्यान नहीं देंगे, उनका ध्यान जो होगा वो केंद्रित पॉलिटिकल एक्टिविटीज पर होगा। तो ये चीज कही गई कि अगर स्कूल के टीचर जो है वो अगर पॉलिटिकल एक्टिविटीज में एंगेज होते हैं तो उससे एजुकेशन की क्वालिटी जो है वो हैम्पर होगी। तो ऐसा पेटिशनर ने कहा था और इस पेटिशनर की इस बात को सुनकर जो हाई कोर्ट है केरला की, उसने स्टे, उसने रोक दिया था एडेड स्कूल के टीचर्स और नॉन टीचिंग स्टाफ को कि वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व नहीं हो सकते, राइट। और आर्ग्यू किया था उन्होंने पेटिशनर ने हाई कोर्ट के अंदर कि since Kerala government servant conduct rules ये प्रोहिबिट करती है गवर्नमेंट स्कूल टीचर्स को कि गवर्नमेंट स्कूल टीचर जो है वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। तो बताया जा रहा है कि इस रूल को एडेड स्कूल टीचर्स के लिए भी जो है वो बढ़ा दिया जाए, राइट, यानी कि इसको एक्सटेंड कर दिया जाए। तो ये वाली चीज थी पूरी। और इसमें सरकार का क्या पक्ष था, सरकार ने क्या चीज कही, तो सरकार ने हाईकोर्ट जो है केरला हाईकोर्ट, उसमें दलील दी कि वर्ष 1967 में जारी एक सरकारी आदेश, एक गवर्नमेंट ऑर्डर, इसके अनुसार जो सहायता प्राप्त विद्यालय हैं, जो एडेड स्कूल जो हम लोग को देखने को मिलते हैं, इनके शिक्षकों को राजनीतिक आधार प्राप्त है, राइट। और कोई भी ऐसा रूल नहीं है जो कि प्रोहिबिट कर सकता है टीचर्स को कि वो पॉलिटिकल एक्टिविटीज में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते, ना ही इलेक्शन लड़ सकते हैं, यानी कि कोई भी ऐसा रूल नहीं है जो कि उनको बैन करता है, राइट। और हालांकि इनको जो छुट्टी दी जाती है वो विदाउट पे दी जाती है, यानी कि उस छुट्टी में उनको सैलरी नहीं मिलेगी, पेमेंट नहीं मिलेगी और वो छुट्टी ले सकते हैं। अगर कोई भी लोकल बॉडीज के इलेक्शन या असेंबली में उनको अगर पार्टिसिपेट करना है तो उसके लिए उनको छुट्टी भी मिल जाती है, बट वो विदाउट पे छुट्टी होती है, विदाउट पे लीव हमें देखने को मिलती है। तो ये चीज यहां पर थी और इसी चीज को देखते हुए ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट के डिसीजन के ऊपर स्टे लगा दिया। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसकी एक जनरल आपको जानकारी होनी चाहिए। अब डिस्कस करेंगे सप्लीमेंट्री डिमांड फॉर ग्रांट्स के बारे में, अनुपूरक अनुदान मांग के बारे में। तो इसको हम लोग थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। तो लोकसभा ने पास किया है supplementary demand for grants second batch for 2020-2021 को। तो ये सप्लीमेंट्री डिमांड्स फॉर ग्रांट्स है क्या, तो ध्यान से सुनना। The supplementary demand for grants is needed for government expenditure. पहला पॉइंट, ये सप्लीमेंट्री डिमांड फॉर ग्रांट जो है वो किस चीज के लिए उपयोग में लिए जाते हैं, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर के लिए, सरकारी खर्चों के लिए। सरकार को जब खर्चा करना होता है तो ये सप्लीमेंट्री डिमांड फॉर ग्रांट जो है वो लेकर आती है। Over and above the amount for which parliamentary approval was already obtained during the budget session. तो आप जानते हैं कि बजट सेशन के दौरान जो है वो पार्लियामेंट अप्रूव करती है कि किस फलाना स्कीम में या किस सरकारी सर्विस में या किस मिनिस्ट्री को कितना पैसा किस चीज के लिए अलॉट किया जाएगा, ये पूरी डिटेल जो है वो बजट में हमें देखने को मिलती है। तो जब ऑलरेडी बजट के दौरान जब पैसा एलोकेट कर दिया जाता है बट उसके ऊपर पैसों की जब एक्स्ट्रा पैसों की जब आवश्यकता होती है, यानी कि जो बजट में पैसा एलोकेट हो गया है उसके ऊपर अगर पैसों की आवश्यकता हो रही है, जैसे फॉर एन एग्जांपल कि हजार करोड़ रुपए जो है वो बजट में किसी एक सर्विस के लिए एलोकेट कर दिए गए, अब ये हजार करोड़ समाप्त हो गए, इसके अलावा और इनको जो है वो 200 करोड़ या 250 करोड़ की आवश्यकता है, तो वो क्या करेंगे, सप्लीमेंट्री डिमांड्स फॉर ग्रांट्स जो है वो लेकर आएंगे, जिसके थ्रू वो एक्स्ट्रा पैसे जो है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से निकाल सकें, राइट, खर्च करने के लिए, जो रूलिंग जो होती है ना पार्टी, यानी कि गवर्नमेंट जो होती है। और इसके पीछे कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन हमें क्या-क्या देखने को मिलते हैं, तो सप्लीमेंट्री हो गया, एडिशनल हो गया, या एक्सेस ग्रांट्स हो गया, या वोट ऑन अकाउंट्स हो गया, या वोट ऑफ क्रेडिट हो गया, और एक्सेप्शनल ग्रांट्स हो गए। तो इन सब चीजों के बारे में हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में बकायदा मेंशन्ड है। आर्टिकल 115 डील करता है सप्लीमेंट्री, एडिशनल या एक्सेस ग्रांट से। Article 116 vote on accounts, vote of credit और एक्सेप्शनल ग्रांट्स से डील करता है। तो ये आर्टिकल 115 और 116 में इस चीज के बारे में मेंशन्ड है। और पूरा प्रोसीजर क्या होता है ग्रांट्स हासिल करने का, तो हमें देखने को मिलता है कि when grants authorised by parliament, जब ग्रांट पार्लियामेंट के थ्रू ऑथोराइज किए जाते हैं, fall short of the required expenditure, वही चीज मैंने आपको समझाई कि हजार करोड़ रुपए बजट में एलोकेट किए गए थे, बट इसके ऊपर एडिशनल पैसों की जब रिक्वायरमेंट है, right, an estimate is presented before the parliament for supplementary और एडिशनल ग्रांट। तो जब आवश्यकता जब ज्यादा लगती है कि हाँ यार इतने में काम नहीं बनेगा और पैसा चाहिए, तब उस समय सप्लीमेंट्री ग्रांट्स हमें देखने को मिलता है। And these grants are presented and passed by the parliament before the end of the financial year. जो एक फाइनेंशियल ईयर हमें देखने को मिलता है 1 अप्रैल से 31 मार्च के पीरियड का, राइट, तो वो जो फाइनेंशियल ईयर जो होता है उसके समाप्त होने से पहले पहले ये सप्लीमेंट्री ग्रांट्स जो है वो या एडिशनल ग्रांट जो है वो लाया जाता है और उसको पास किया जाता है हाउस में। When actual expenditure incurred exceeds the approval grants of the parliament, the Ministry of Finance present a demand for excess grants. यानी कि जो एक्चुअल जो पैसा जो होता है जो एलोकेट किया जाता है वो समाप्त अगर हो जाता है तो उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो है वो डिमांड फॉर एक्सेस ग्रांट्स को प्रेजेंट करती है। तो ये चीज यहां से आपसे पूछी जा सकती है कि डिमांड फॉर एक्सेस ग्रांट जो है वो किसके द्वारा या किस मिनिस्ट्री के द्वारा पार्लियामेंट में रखा जाता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। आगे की बात करते हैं, उसके बाद क्या होता है, उसके बाद controller and auditor general of India जो हमारे सीएजी हैं, ये इस प्रकार के एडिशनल खर्चों को जो है वो पार्लियामेंट की नोटिस में लेकर आते हैं, बताते हैं कि यार ये एडिशनल खर्चे जो है वो इस प्रकार से जो है वो डिमांड किए जा रहे हैं। फिर क्या होता है, एक पब्लिक अकाउंट्स कमेटी होती है वो जांच करती है एक्सेस को, यानी कि जो एडिशनल खर्चे जो होते हैं वो किस में उपयोग में लिए जाएंगे, किस पर्पस के लिए मांगे जा रहे हैं, तो उसकी प्रॉपर जांच होती है। फिर ये पब्लिक अकाउंट कमेटी रिकमेंड करती है पार्लियामेंट को कि हाँ दिया जाना चाहिए या नहीं दिया जाना चाहिए। और demand for excess grants is made after the actual expenditure is incurred and is presented to the parliament after the end of the financial year in which expenses were made. तो इस चीज को आपको थोड़ा सा समझना जरूरी है, क्योंकि ये फाइनेंशियल ईयर के बाद जो है वो ये एक्सेस ग्रांट का डिमांड जो है वो मांगा जाता है। जैसे ही गाइस देखो, आपके अगर कोई फ्रेंड होंगे जो कॉन्ट्रैक्टर वगैरह होंगे, या फिर अगर आपकी फैमिली में कोई होंगे, या फिर आपने सुना होगा किसी कॉन्ट्रैक्टर के बारे में, या पिक्चर में भी देखा होगा अक्षय कुमार की वो कौन सी पिक्चर, मुझे उसका नाम याद नहीं आ रहा है, सचिन टिचकुले उसमें उनका नाम था अक्षय कुमार का, और वो एक कॉन्ट्रैक्टर थे, रोड कॉन्ट्रैक्टर थे, उसमें जॉनी लीवर साहब भी थे, तो पता होगा शायद उस पिक्चर के बारे में, काफी कॉमेडी पिक्चर थी वो। तो वो याद है कि वो जो है वो सरकारी दफ्तर के चक्कर लगाते रहते थे कि भाई मुझे चेक दे दो, मुझे चेक दे दो, मुझे खर्चा करना है। तो होता क्या है कि कॉन्ट्रैक्टर जो है वो जब भी सरकार के साथ किसी प्रोजेक्ट के लिए कॉन्ट्रैक्ट में आते हैं तो पहले वो खुद अपनी जेब से पैसा लगाते हैं, मजदूरों को, वर्कर्स को, तो वो खुद पैसा लगाते हैं, सामान खरीदने का खुद पैसा लगाते हैं। फिर एक बार जब रोड बन जाती है तो आती है ऑफिशियल अथॉरिटी आती है, चेक करती है कि कहीं कोई कमी तो नहीं है, राइट। तो पूरा चेक, जांच पड़ताल करने के बाद, चेक करने के बाद फिर उनको जो है वो पास किया जाता है चेक। तो कॉन्ट्रैक्टर को चेक जो होता है वो बाद में मिलता है। तो यहां पर किस चीज की बात की जा रही है, डिमांड फॉर एक्सेस ग्रांट्स की, कि प्रोजेक्ट ऑलरेडी कंप्लीट हो गया बट उसके बाद ये चीज समझ में आई कि यार बिल जो था वो ज्यादा का बन गया, जितना एलोकेशन हुआ था उससे ज्यादा का बिल बन गया। अब वो कॉन्ट्रैक्टर को तो पैसा चुकाना है क्योंकि उसने प्रोजेक्ट के लिए एग्रीमेंट किया, उसको कॉन्ट्रैक्ट दिया है, तो ऑब्वियस ही बात है ये सरकार की जिम्मेदारी है कि उसको पैसा देना। तो क्या होता है कि इस चीज में जो खर्चा जो होता है, जो ऑलरेडी कॉन्ट्रैक्टर ने कर दिया होता है उस फाइनेंशियल ईयर में, बट उसके बाद एंड में उसको, यानी कि पूरा प्रोजेक्ट कंप्लीट होने के बाद जब उसको पैसे मिलने की बारी होती है, जब पता लगता है कि यार पैसे कम पड़ गए, तब उस समय डिमांड फॉर एक्सेस ग्रांट्स रखी जाती है, और ये फाइनेंशियल ईयर जब खत्म हो जाता है उसके बाद रखी जाती है। तो ये एक कॉन्सेप्ट क्लियरिटी आपको अच्छे से पता होनी चाहिए, ठीक है। अब इसके अलावा और भी दूसरे ग्रांट्स होते हैं, जैसे कि एडिशनल ग्रांट। ये it is granted when a need has arisen during the current financial year for supplementary or additional expenditure upon some new service not contemplated in the budget of that year. अब देखो, जैसे कि सरकार ने कोई स्कीम लॉन्च करी, अब जब स्कीम लॉन्च करी, लॉन्च हो गई स्कीम, अब बीच में एकदम समझ में आया कि यार यार ये स्कीम जो है वो सक्सेसफुल तभी हो पाएगी जब एक इस स्कीम के साथ एक नई सर्विस हम लोग जोड़ देंगे, राइट, यानी कि नई सेवा हम जोड़ देंगे, तब जाकर बेनिफिशियरी को पर्याप्त लाभ मिलेगा। बट प्रॉब्लम ये हुई कि इस नई सर्विस के बारे में कितना पैसा खर्च होगा इसकी इंफॉर्मेशन जो है वो बजट में नहीं दी थी, और इस, इस सर्विस में बाद में आकर पता लग रहा है कि इस एडिशनल सर्विस को अगर शुरू करेंगे तो उसमें एडिशनल पैसा जो है वो खर्च होगा।
तो इस प्रकार से, इस प्रकार के एडिशनल जो खर्चे जो होते हैं, राइट, जो सर्विस को, एक नई सर्विस को अटैच करने के लिए जो है वो, अ, मतलब उसमें जो भी खर्चा आता है उसकी पूर्ति के लिए जो मांगे जाते हैं उसको एडिशनल ग्रांट के दायरे में लाया जाता, र-, रखा जाता है, ठीक है। तो ये एडिशनल ग्रांट होता है। तो ये इस प्रकार से आपको चीजों को समझना है। इसके अलावा एक्सेस ग्रांट क्या होता है? It is granted when money has been spent on any service during a financial year in excess of the amount granted for that year. वो सेम चीज जो हमने, अ, बात करी थी अभी थोड़ी देर पहले इसके बारे में, एक्सेस ग्रांट के बारे में, तो ये वही है एक्सेस ग्रांट जिसके बारे में अभी हमने थोड़ी देर पहले ही चर्चा करी थी, डिमांड फॉर एक्सेस ग्रांट के बारे में। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है कि डिमांड फॉर एक्सेस ग्रांट जो है वो ये सेम चीज है, यानी कि वो पहले ही मैंने आपको कवर करा दिया कि एक फाइनेंशियल ईयर के दौरान जब, अ, ज्यादा पैसा खर्चा हो जाता है, ठीक है, ज्यादा पैसा खर्चा हो गया, राइट, तो उस समय क्या होगा, उस समय कॉन्ट्रैक्टर को पैसे देने, राइट, तो ये जो खर्चा जो होता है वो बाद में फाइनेंशियल ईयर के बाद में जो है वो दिया जाता है, और जो कि फाइनेंशियल ईयर एक्सपायर हो जाता है, और उस यानी कि प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के जो बिल्स वगैरह जो होते हैं उसको या फिर ड्यूज वगैरह जो होते हैं उसको क्लियर करना होता है, तो उसके लिए ये एक्सेस ग्रांट माना जाता है, अ, मांगा जाता है, ठीक है, डिमांड की जाती है इसकी। तो ये मैंने आपको ऑलरेडी एक्सप्लेन कर दिया था। इसके अलावा एक्सेप्शनल ग्रांट, नाम से ही समझ में आ रहा है, कुछ ऐसे खर्चे, राइट, जो कि एकदम से आ जाते हैं, एकदम से पड़ जाते हैं, कोई भी कुछ भी हुआ या, या फिर किसी भी पर्टिकुलर रॉ मटेरियल के प्रोडक्ट के एकदम से अचानक से रेट जो है वो बढ़ गए या कुछ भी ऐसा हुआ, राइट, तो उसके कारण से एकदम से खर्चे आ गए, एक्सेप्शनल खर्चे आ गए, तो उसके लिए जो है ये एक्सेप्शनल पर्पस के लिए खर्चे हम लोग को देखने को मिलते हैं, जो कि कहीं पर भी फाइनेंशियल ईयर में, अ, या बजट सेशन के दौरान कहीं पर भी लिखे नहीं होते हैं, राइट। तो उसमें अगर कोई एक्सेप्शनल खर्चे जब आते हैं सामने तो उसके लिए एक्सेप्शनल ग्रांट जो है वो डिमांड की जाती है। अब टोकन ग्रांट की बात करते हैं। It is granted when funds to meet proposed expenditure on a new service can be made available by reappropriation, that is a demand for the grant of token. Sum may be submitted, uh, to the vote of the house, and if the house assent the demand, funds may also be made available. अब टोकन ग्रांट क्या होता है, जैसे कि एक स्कीम है, ठीक है, अभी मैंने आपको बताया था कि स्कीम में एक एडिशनल सर्विस जो है वो नई सर्विस जो है वो शुरू करनी है, तो उसके लिए एक अलग ग्रांट हमें देखने को मिलता है। बट जैसे मान लीजिए कि एक स्कीम है सरकार की, अब इस स्कीम के ऊपर एक्स्ट्रा जो है वो पैसे लगाने, इस स्कीम को और अच्छा करने के लिए या फिर इस स्कीम को और ज्यादा तरीके से एक्सपेंड करने के लिए, राइट, इस स्कीम की क्वालिटी को और अच्छा करने के लिए आप ये कह सकते हो, तो उसके लिए होता है टोकन ग्रांट, यानी कि ऑलरेडी जो ग्रांट मिल चुका है उसमें एक्स्ट्रा चीजें जो है वो एक्स्ट्रा पैसे जो है वो डाले जा रहे हैं टोकन के तौर पर। अब ये जो टोकन होता है ये बेसिकली हाउस में वोट करवाया जाता है। अगर हाउस जो है उस टोकन को एक्सेप्ट करेगी तो फिर ये टोकन दे दिया जाएगा उस फलाना स्कीम के लिए, अगर नहीं करेगी तो नहीं दिया जाएगा। तो सिंपल सी बात इस प्रकार से होती है। जैसे कुछ कुछ स्कीम होती है उसको उसकी क्वालिटी और अच्छी करनी है और बेटर करना है, तो वो हाउस के सामने रखा जाता है कि हम इसमें और पैसे लगा के और अच्छा कर सकते हैं, तो वो हाउस के ऊपर पूरा रहता है।
हाउस अगर एक्सेप्ट करेगी तो इसको पास किया जाता है, नहीं करेगी तो नहीं किया जाएगा। तो ये चीज़ है सिंपल सी जिसकी आपको एक अच्छी जानकारी होनी चाहिए टोकन ग्रांट के बारे में। और ये पूरे हमने ग्रांट्स वगैरह देखे, कुछ ग्रांट्स देखे, इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में बात करी, राइट। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसका एक अच्छा आइडिया जो है वो आपको होना चाहिए। अब हम लोग डिस्कस करेंगे पेपर थ्री के टॉपिक्स को। अब गाइज इंडिया और जापान के बीच में एक एग्रीमेंट हमें देखने को मिल रहा है। ये पेटेंट वेरिफिकेशन के लिए दोनों कंट्रीज काम करेंगी अब मिलकर। अब पेटेंट क्या होता है, देखो आपके जीएस पेपर थ्री में इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स आपको देखने को मिलती है, जिसमें बहुत सारी इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स होती हैं। इनमें से एक होता है पेटेंट, जैसे कि ट्रेडमार्क हो गया, राइट, और इसके अलावा और भी काफी सारी चीजें जैसे कि कॉपीराइट हो गया। तो इस प्रकार की जो चीजें होती हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स के अंदर आती हैं। ये क्या होता है कि एक इंडिविजुअल के जो ओरिजिनल कंटेंट होते हैं उसको प्रोटेक्ट करने के लिए दिया जाता है। जैसे कि फॉर एन एग्जाम्पल कि आपने कोई एक प्रोडक्ट बनाया, ठीक है, आपने जैसे कि कोई एक दवाई बनाई, ठीक है, मेडिसिन आपने बनाई, तो आपकी मेडिसिन को कोई और चुरा कर मार्केट में ना बेचे, इसलिए आप अपनी मेडिसिन का पेटेंट कराते हो, राइट। यानी कि आसान भाषा में, सिंपल लैंग्वेज में, मतलब कि लाइसेंस, कि आपके पास आपके प्रोडक्ट को सेल करने का लाइसेंस मिल जाता है कि आपके अलावा और कोई आपके प्रोडक्ट को सेल नहीं कर सकता, और अगर कोई करेगा तो आप उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई कर सकते हो। तो ये वाली चीज होती है, ठीक है। इसमें तो यही वाली बात है, इस, इसके वेरिफिकेशन के लिए अब दोनों कंट्रीज मिलकर काम करेंगी। तो इंडिया और जापान ने एग्री किया है कि ये रिकॉग्नाइज करेंगे, ठीक है, क्या करेंगी, रिकॉग्नाइज करेंगी एक दूसरे के ऑफिसेस को। तो वेरिफिकेशन के जो ऑफिसेस हमारा है इंडिया का, राइट, जो कि पूरी एप्लीकेशंस को वेरीफाई करता है, राइट, और जो जापान का जो ऑफिस है जो पूरी एप्लीकेशन को वेरीफाई करता है, तो ये एक दूसरे के ऑफिस को रिकॉग्नाइज करेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, इसका आसान भाषा में ये मतलब है कि इंडिया ने अगर जिस जिस प्रोडक्ट को ओके अप्रूव कर दिया, ठीक है, तो सिर्फ जापान में अगर उस प्रोडक्ट को लॉन्च करना है, उस प्रोडक्ट जापान के अंदर उस प्रोडक्ट की मार्केटिंग करनी है, राइट, तो क्या होगा, सिंपली जो ओनर होगा उस प्रोडक्ट का वो जापान में सिर्फ ये बोले कि हमारे इंडिया के, इंडिया के अंदर आ, हमारे इस यानी कि प्रोडक्ट के लिए अप्रूवल जो है वो मिल चुका है, ये लो इसके पेपर्स। तो जापान सिर्फ उसके पेपर देखेगी कि इंडिया ने ओके कर दिया और जापान के मार्केट में उसको लॉन्च कर दिया जाएगा और उसको प्रोटेक्शन मिल जाएगी उसके प्रोडक्ट को, जो भी व्यक्ति इस प्रकार से अपने प्रोडक्ट को लॉन्च करते हैं, राइट। तो ये इस प्रकार की डील हमें देखने को मिल रही है इंडिया और जापान के बीच में। तो ये बहुत बेहतरीन चीज है। और इसमें क्या है कि ये मिलकर काम करेंगे as a competent international searching and international preliminary examining authority के तौर पर, राइट। प्रीलिमिनरी एग्जामिनिंग अथॉरिटी, जांच करने वाली अथॉरिटी जो कि किसी भी इंटरनेशनल पेटेंट एप्लीकेशन को की जांच करेगी जो कि उनके पास आती है, राइट। तो ये वाली बात इसमें बताई जा रही है। और ये डिसीजन जो है वो अभी रिसेंटली लिया गया, एक पेटेंट प्रोसिक्यूशन हाईवे प्रोग्राम चल रहा था तो उसकी मीटिंग के दौरान ये डिसीजन लिया गया। थोड़ी सी इस पर भी चर्चा करते हैं पेटेंट प्रोसिक्यूशन हाईवे प्रोग्राम पर।
तो पेटेंट प्रोसिक्यूशन हाईवे जो है ये सेट ऑफ इनिशिएटिव है, इसमें काफी सारे इनिशिएटिव हमें देखने को मिलते हैं जो कि किसके लिए हैं कि जो पेटेंट प्रोसिक्यूशन की जो प्रोसीजर है, पेटेंट प्रोसिक्यूशन के अंदर जैसे कि एक तो एप्लीकेशन से रिलेटेड विवाद होते हैं, जैसे कि, अ, इंडिया के अंदर, अ, जो है वो दो कंपनीज के बीच में विवाद चल रहा है अपने प्रोडक्ट्स को लेकर, तो उस विवाद को रिजॉल्व किया जाता है इस ऑफिस में, राइट, पेटेंट प्रोसिक्यूशन ऑफिसेज के अंदर, राइट। तो इस प्रकार के ऑफिसेज हम लोग को देखने को मिलते हैं। तो जो भी इस प्रकार के मामले चल रहे हैं उस मामलों को एक्सेलरेट करना, कैसे कि मतलब sharing information, by sharing information between some patent office की कुछ पेटेंट ऑफिस जो है उन, वो अगर आपस में इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे, राइट, कि किस पेटेंट ऑफिस ने क्या-क्या चीजों को देखकर वेरीफाई किया और, अ, एक पर्टिकुलर, अ, जो प्रोडक्ट है उसको अप्रूव कर दिया, उसके पेटेंट को अप्रूव कर दिया, राइट। तो वो इस प्रकार से जब, अ, जो है वो आपस में इंफॉर्मेशन शेयर करेंगे तो कहीं पर भी किसी भी कंट्री में अगर पेटेंट से रिलेटेड कोई विवाद चलता है और सामने वाले व्यक्ति ने अगर किसी दूसरी कंट्री के अंदर ऑलरेडी अपने पेटेंट को रजिस्टर कराया हुआ है, राइट, और देखो रजिस्टर कराने का मतलब ये नहीं होता जैसे कि मैंने इंडिया के अंदर एक प्रोडक्ट को रजिस्टर करा लिया जिस, जिस और, अ, मैं, मैं जो है मेरा जो प्रोडक्ट है वो दो साल के बाद किसी और दूसरे व्यक्ति ने जापान के अंदर रजिस्टर कराया, तो किसके प्रोडक्ट को प्राथमिकता मिलेगी? मेरे प्रोडक्ट को मिलेगी ना, यानी कि मैंने ये प्रोडक्ट मेरा ही माना जाएगा क्योंकि मैंने सामने वाले से दो साल पहले उसको रजिस्टर करा लिया है। क्योंकि होता ही है ना, जैसे कि आज की रेट में मैं ये लेक्चर बना रहा हूँ, ठीक है, अब मैंने ये लेक्चर बनाया और मैंने इस लेक्चर को अपलोड कर दिया, ठीक है, अब आज से दो साल के बाद सेम इसी लेक्चर को अगर कोई और दूसरा व्यक्ति अपने अकाउंट से अपलोड करेगा तो यूट्यूब जो है वो उसके पास क्या भेज देगी, कॉपीराइट स्ट्राइक भेज देगी, क्योंकि यूट्यूब को पता है कि एक अकाउंट ने ऑलरेडी पहले ही जो है वो इस कंटेंट को अपलोड कर दिया, राइट, मतलब कि ये मेरा कंटेंट माना जाएगा ना क्योंकि मैं पहले अपलोड कर रहा हूं, राइट, क्योंकि ये कंटेंट आया किसकी तरफ से पहले, मेरी तरफ से। तो वैसे ही प्रोडक्ट में भी होता है, जो इंसान अपने प्रोडक्ट को पहले रजिस्टर करा लेता है उसको प्राथमिकता मिलती है। बट कई बार ऐसा भी होता है काफी सारे लोगों की इंफॉर्मेशन जो होता है, डेटा जो होता है, वो दूसरे लोग उसकी कंपनी के दूसरे लोग को चुरा लेते हैं, तो उसको देखते हुए कोई और जो है वो पहले रजिस्टर कर देते हैं। तो उस समय क्या होता है कि पूरा मामला जो है वो कोर्ट कचहरी में चल रहा होता है, फिर उसको जिस व्यक्ति का जो ओरिजिनल प्रोडक्ट होता है उसको प्रूव करना रहता है कि भाई ये मेरा प्रोडक्ट है, देखो आप इसके रॉ मटेरियल्स पूरे मैंने तैयार किए हुए हैं और इस प्रकार से एक्स वाई जी जो भी, अ, कार्रवाई के दौरान फैक्टर्स का इस्तेमाल किया जाता है। बट यहाँ पर आपको ये चीज समझनी है कि ये पेटेंट प्रोसिक्यूशन हाईवे में उन सब चीजों के बारे में चर्चा होती है कि कैसे इस प्रकार के जो डिस्प्यूट्स होते हैं पेटेंट के, उसको कैसे जल्दी से जल्दी रिजॉल्व करवाया जाए, राइट, आपस में इंफॉर्मेशन शेयर करते हुए अलग-अलग, अ, पेटेंट ऑफिसेस के बीच में। तो ये किस प्रकार से काम करता है, तो ये अलाउ करेगा एक पेटेंट एप्लीकेंट को, जो पेटेंट जो है वो, अ, के लिए एप्लीकेशन फाइल करते हैं, कि वो डिमांड कर सकते हैं fast tracking office patent application. वो बोल सकते हैं कि भाई मेरे पेटेंट को जो है वो जल्दी अप्रूव करो। कैसे? ये दिखाकर कि उनका जो प्रोडक्ट है वो ऑलरेडी जो है वो जापान के अंदर उसको पेटेंट ग्रांट कर दी जा चुकी है। तो वही चीज जो मैंने अभी आपको बताई कि अगर इंडिया के अंदर हमारे किसी पर्टिकुलर, अ, इंडिविजुअल के द्वारा, हमारे किसी सिटीजन के द्वारा एक प्रोडक्ट को पेटेंट करा लिया गया है और वो प्रोडक्ट सामने वाला व्यक्ति जो है वो जापान के मार्केट में बेचना चाह रहा है, तो उससे पहले वो चाह रहा है कि जापान में उसके प्रोडक्ट को भी जो है वो सिक्योरिटी मिल जाए, राइट, प्रोटेक्शन मिल जाए। तो वो क्या करेगा, जापान के अंदर अपना पेटेंट रजिस्टर कराएगा। तो उसको फिर से पूरी प्रक्रिया से होकर नहीं गुजरना होगा, उसको स्टार्टिंग में ही बस सिर्फ एक पेपर लगा देने होंगे कि और, अ, अ, वेरिफिकेशन करवाना होगा कि उसने ऑलरेडी जो है वो इंडिया के अंदर पेटेंट अपना रजिस्टर करा लिया और उसका प्र-, अ, पेटेंट जो है वो अप्रूव कर दिया गया। तो सिंपली जापान भी उसको अलाउ कर देगा। तो ये वाली चीज इस प्रकार की हमें देखने को मिल रही है। और, अ, अंडर दिस पायलट प्रोग्राम, इस पायलट प्रोग्राम के अंदर इंडियन पेटेंट ऑफिस जो है उ-, उसको पेटेंट एप्लीकेशन मिलेंगी काफी सारे स्पेसिफाइड टेक्निकल फील्ड की, और बताया जा रहा है कि only electrical, electronics, computer science, information technology, physics, civil, mechanical, textile, automobiles और मेटलर्जी। तो यानी कि इन फील्ड पर ये एग्रीमेंट हमें देखने को मिल रहा है पायलट प्रोग्राम के तौर पर, और हो सकता है कि आगे चल के ये फील्ड जो है वो और भी ज्यादा बढ़ा दें। और ये जो प्रोग्राम है गाइस, ये बताया जा रहा है कि इससे इंडियन इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑफिस को भी काफी ज्यादा बेनिफिट मिलेगा, जैसे कि reduction in time to dispose patent application, जिसकी भी पेटेंट आती है तो वो फटाक से रिजॉल्व हो जाए, राइट, अप्रूव हो जाए या रिजेक्ट हो जाए, तो ऐसा रिडक्शन टाइम में ब-, अ, जो है वो बचत हम लोग को देखने को मिलेगी। Reduction in pendency of patent application, यानी कि बहुत लंबे समय से जो पेटेंट एप्लीकेशन जो, अ, की जो पेंडेंसी हम लोग को देखने को मिलती है, पेंडिंग पड़े रहते हैं, राइट, तो वो जल्दी जल्दी फटाफट जो है वो अप्रूव होंगे या रिजेक्ट होंगे, अ, इस पर्टिकुलर प्रक्रिया के थ्रू, प्रोसेस के थ्रू। इसमें quality of search and examination of patent application भी इंप्रूव होगा, तो पेटेंट एप्लीकेशन की क्वालिटी और उसकी जांच वो भी जल्दी हो जाएगी, इंप्रूवमेंट उसमें देखने को मिलेगा। और इंडियन इन्वेंटर्स के लिए अब ये अपॉर्चुनिटी होगी जिसमें हम लोग को micro small and medium enterprises देखने को मिलेंगे, स्टार्टअप्स देखने को मिलेंगे इंडिया के, कि वो जो है वो अपने पेटेंट को जापान में भी रजिस्टर करा सकते हैं और जल्दी से जल्दी उनका पेटेंट जो है वो बिना देरी किए रजिस्टर हो जाएगा जापान में भी। तो ये चीज है गाइज, इस एग्रीमेंट के तहत हमने देखा इंडिया और जापान ने ये एग्रीमेंट किया है पेटेंट, अ, वेरिफिकेशन को लेकर, तो इसके बारे में आपको एक अच्छा आइडिया होना चाहिए। अब हम लोग डिस्कस करेंगे एल्यूमिनियम एयर बैटरीज के बारे में, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से सुनिएगा। तो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड जो हमारी कंपनी है, इसने एक जॉइंट वेंचर किया है इजराइल की बैटरी टेक्नोलॉजी स्टार्टअप फिनर्जी के साथ। क्या चीज के लिए? एल्यूमिनियम एयर टेक्नोलॉजी को बनाने के लिए। और ये battery system based aluminium air technology होगी और ये टेक्नोलॉजी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए बनाई जा रही है और स्टेशनरी स्टोरेज के लिए बनाई जा रही है, साथ ही साथ हाइड्रोजन स्टोरेज सोल्यूशन के लिए बनाई जा रही है।
तो ये एल्यूमिनियम एयर बैटरी है क्या? तो एल्यूमिनियम एयर बैटरी क्या इस्तेमाल करती है? ऑक्सीजन को इस्तेमाल करती है, राइट। हवा से ऑक्सीजन लेती है और फिर वो एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड सोल्यूशन के साथ उस हवा को जो है वो रिएक्ट करवाती है, जिसके थ्रू, अ, अ, जो एल्यूमिनियम जो होता है वो ऑक्सीडाइज होता है और ये इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करता है। मतलब कि आसान भाषा में हवा से इलेक्ट्रिसिटी बनाने की ये प्रक्रिया है, हवा से इलेक्ट्रिसिटी बनाने की ये प्रोसेस हम लोग को इस प्रकार की देखने को मिल रही है। इसमें बेनिफिट सबसे बड़ा ये है कि इसकी कीमत काफी कम लगेगी इसमें, इसको बनाने में इस प्रकार की बैटरीज को, और काफी ज्यादा जो है वो, अ, एनर्जी जो है, पावर जो है वो इसमें स्टोर्ड रहेगी as compare to lithium ion batteries. Lithium ion batteries जो जनरली हम लोग देखते हैं, जैसे आपके आपके टेबल पे अगर, अ, रिमोट पड़ा होगा आपके एसी का, राइट, तो उसको आप निकाल के देखो तो उसमें जो बैटरी लगी होती है वो आपको, अ, मतलब इस लिथियम आयन बैटरी दिखाई देगी, या फिर आपके टीवी का रिमोट के पीछे निकाल के देखो तो उसमें लिथियम आयन बैटरी आपको दिखाई देगी। या फिर पहले, अभी तो आजकल मोबाइल फोन में हमें नहीं देखने को मिलता कि बैटरी निकल जाती है, पहले मोबाइल फोन की बैटरी निकल जाती थी तो उसमें आपने पढ़ा होगा कई बार कि लिथियम बैटरी है ये, है ना, तो जो कि आज की डेट में बहुत ज़्यादा उपयोग में ली जाती है, स्पेशली इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में इंडिया के अंदर। तो इसके ऑल्टरनेट के तौर पर हम लोग, अ, इसको यूज कर सकेंगे एल्यूमिनियम एयर बैटरीज को, राइट, लिथियम आयन बैटरी के ऑल्टरनेट के तौर पर। और ये 400 किलोमीटर या उससे ज़्यादा की रेंज जो है वो प्रोवाइड कराएगी गाड़ियों को पर बैटरी में। और बट लिथियम आयन बैटरी की रेंज जो होती है, जैसे कि अगर आप इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में फुल चार्ज करोगे इलेक्ट्रिक व्हीकल को तो वो 150 से 200 किलोमीटर तक चलेगी लिथियम आयन बैटरी के ऊपर, फिर वो रिचार्ज मांगेगी। बट ये वाली जो एल्यूमिनियम एयर बैटरी जो हमें देखने को मिल रही है, इसमें एक बार बैटरी लगाई और वो 400 या उससे ज़्यादा किलोमीटर तक गाड़ी को जो है वो प्रोवाइड कराएगी रेंज। और एल्यूमिनियम प्लेट जो होगी एल्यूमिनियम एयर बैटरी में, ये कन्वर्ट करेगी एल्यूमिनियम, अ, ट्राई हाइड्रोक्साइड को, यानी कि कुछ समय में, यानी कि थोड़े समय में अपने आप ये इसको कन्वर्ट कर देती है। और एल्यूमिनियम जो है ये एल्यूमिनियम ट्राई हाइड्रोक्साइड से जो निकलेगा ये डायरेक्टली इंडस्ट्रियल उपयोग में भी लिया जा सकता है, यानी कि इस बैटरी से एल्यूमिनियम ट्राई हाइड्रोक्साइड जो निकलता है कुछ समय के बाद, तो उसको भी इवन उपयोग किया जा सकता है इंडस्ट्रियल पर्पस के लिए। अब इसमें चुनौतियां क्या क्या है? एल्यूमिनियम एयर बैटरी की तो हमने अच्छी बात तो कर ली कि ये फलाना फलाना मस्त मस्त चीज इसमें हमें देखने को मिल रही है। इसमें बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ये रिचार्ज नहीं होती, सबसे बड़ी प्रॉब्लम, इसको आप रिचार्ज नहीं कर सकते। ज-, इसमें जैसे कि आपके घर में सिलेंडर आता होगा ना, लाल कलर का खाना पकाने के लिए सिलेंडर जो हम लोग उपयोग में लेते हैं डोमेस्टिक पर्पस के लिए, डोमेस्टिक कुकिंग के लिए, तो वो जो सिलेंडर होता है तो सिलेंडर वाले भैया आते हैं, आप उनको खाली सिलेंडर देते हो, वो आपको भरा सिलेंडर दे देते हैं। तो कुछ इसी प्रकार का काम हो सकेगा अगर होगा तो, इसको हम कंटिन्यू करेंगे तो इस पर अगर अच्छे से काम करेंगे तो, कि जैसे कि पेट्रोल टैंक में जाकर आप, आप पेट्रोल, अ, पंप में जाकर आप पेट्रोल डल-, डलवाते हो गाड़ी में, वैसे ही होगा कि इस प्रकार के स्टेशन पे जाकर, चार्जिंग स्टेशन पे जाकर आप बैटरी उठाओगे, वो आपकी गाड़ी में बैटरी लगा देंगे और आपकी बैटरी निकाल के अपने पास रख देंगे और पैसा ले लेंगे। तो इस प्रकार की चीज़ हो सकेगी शायद इन फ्यूचर, ऐसी चीज़, राइट। तो लिथियम आयन बैटरी का सबसे बड़ा जो लॉस है वो यही है, या डीमेरिट या चुनौती इसकी सबसे बड़ी यही है कि वो रिचार्ज नहीं हो सकती, राइट। तो इसलिए इसका, इसको बहुत ज़्यादा मात्रा में ऐसी बैटरीज को बनाना होगा राइट। तो ये वाली चीज और बहुत ज्यादा मात्रा में ऐसी बैटरीज को स्वैपिंग स्टेशन पर रखना होगा जहां पर इस बैटरी को स्वैप किया जा सके। और ये टेक्नोलॉजी जो है वो इंडिया की इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स के लिए क्यों इतनी इंपॉर्टेंट है? देखो आज की रेट में लिथियम, लिथियम आयन बैटरीज के लिए हम लोग चाइना के ऊपर डिपेंडेंट होते हैं। हम चाइना से जो है वो ये सब बैटरीज मंगवाते हैं, और अगर हमारे यहाँ ही अगर इस प्रकार की टेक्नोलॉजी बनना शुरू हो जाएगी तो हम लोग अपने यहाँ ही ये वाली बैटरी बनाएंगे, एल्यूमिनियम एयर बैटरीज, राइट। तो ये हमारे लिए ऑल्टरनेटिव के तौर पर देखने को मिलेगी और सस्ती भी पड़ेगी। बट प्रॉब्लम यही है कि लार्ज स्केल में इसको बनाना होगा, और ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम नहीं है, अगर हम लोग एक बार कर लें तो बढ़िया चीज़ रहेगी ये, राइट। और ये डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग जो है बैटरीज की उसको बूस्ट करेगी। अब हमारी कंट्री में जब बैटरीज बनाई जाएंगी तो ऑब्वियस ही बात है कि बैटरीज को बनाने के लिए लोगों की आवश्यकता होगी, तो उससे एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगी, तो अल्टीमेटली हमारी कंट्री के जीडीपी में भी ग्रोथ हमें देखने को मिलेगी। तो इस प्रकार से आपको टॉपिक को लिंक करते हुए चलना है, इकोनॉमिक्स के साथ भी, राइट, जैसे कि इंटरनेशनल पर्सपेक्टिव के साथ भी कि हम लोग का इशू चाइना के साथ चल रहा है, अब कल को चाइना जो है वो लिथियम आयन बैटरीज देना बंद कर दे, स्टॉप कर दे, तो हमारे मार्केट में तो बड़ी इशू हो जाएगा, बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, और हमारे पास कोई ऑल्टरनेटिव और नहीं है इतने लार्ज स्केल में लिथियम आयन बैटरी का कि जो है हमें सप्लाई कर सके, राइट। और हम लोग ये अगर बनाएंगे तो हम लोग इस प्रकार से भी बच जाएंगे ऐसे इशू से भी, और इंडिया की, अ, एनर्जी स्टोरेज की बढ़ती डिमांड को भी ये मीट कर जाएगी। तो ये वाली चीज़ है कुछ जिसके बारे में आप लोग को एक अच्छा आइडिया होना चाहिए इस एल्यूमिनियम एयर बैटरीज के बारे में, राइट। अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे, बहुत ध्यान से सुनना। सरकार ने सवाल उठाए हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स की मेथोडोलॉजी और डेटा एक्यूरेसी पर। कहा है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो तैयार किया जा रहा है वो सही तरीके से तैयार नहीं किया जा रहा, उसमें जो मेथोडोलॉजीज का उपयोग किया जा रहा है, जिस प्रकार से वो रैंकिंग रिलीज कर रहे हैं वो गलत है, सही तरीके से नहीं कर रहे हैं। तो सरकार ने यही सवाल जो है वो उठाए हैं ग्लोबल हंगर इंडेक्स की जो अभी लेटेस्ट रिपोर्ट आई है उसकी मेथोडोलॉजी और डेटा एक्यूरेसी पर। आरोप लगाया है कि जो बच्चे हेल्दी हैं उनको भी जो है वो रैंकिंग में शामिल कर लिया है, क्योंकि देखो ग्लोबल हंगर इंडेक्स में हम लोग देखते हैं कि सिर्फ उन्हीं बच्चों को शामिल किया जाता है जो बच्चे कुपोषित हैं, राइट, माल न्यूट्रिशन की कैटेगरी में हमें देखने को मिलते हैं, बट हमारी कंट्री के हेल्दी बच्चों को भी इस रिपोर्ट में शामिल कर लिया गया है। ऐसा इंडिया ने ग्लोबल हंगर इंडेक्स के ऊपर आरोप लगाया है। सरकार ने ऑलरेडी एनजीओ, अ, वेल्थ हंगर हिल्फे, वेल्थ हंगर हिल्फे, तो देखो ये क्वेश्चन यहां से उठेगा कि, अ, जो है वो ये रिपोर्ट जो है वो ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार की जाती है, तो आपको ये चीज ध्यान में रखनी है। अगर ऑप्शन में वेल्थ हंगर हिल्फे लिखा है जो कि एक एनजीओ है तो वो आपको करेक्ट मार्क करना है। या फिर कभी-कभी ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है कि वेल्थ हंगर हिल्फे जो है वो क्या है, अगर आप ऑप्शन में एक एनजीओ लिखा हुआ आएगा तो उसको आप मार्क करना, क्योंकि एमनेस्टी इंटरनेशनल से related already if I am not wrong 2017 के क्वेश्चन पेपर में UPSC के ये चीज पूछी गई थी।
राइट। तो ये कंपाइल करती है ये पूरी रिपोर्ट, और जितनी भी इसकी मेथोडोलॉजी हो, जो होती है, डेटा एक्यूरेसी जो होती है, इसका जो सैंपल साइज जो होता है, वो अभी इसने बताया नहीं है, इससे अभी हमें जानना जरूरी है। बट हमने ऑलरेडी इसको लिख दिया है कि आपके जो मेथोडोलॉजी है उसमें गड़बड़ी है, उसमें खराबी है, बट इसने अभी कोई रिप्लाई नहीं किया है। जब रिप्लाई करेगी तो हम लोग इस पर डिस्कस करेंगे। तो पूरा मुद्दा क्या है, तो लेटेस्ट रिपोर्ट में बताया गया कि इंडिया की रैंक नेपाल, बांग्लादेश और म्यांमार जैसी कंट्री से भी नीचे है, राइट। और हम अगर बात करें कि पूरे दुनिया भर में हम लोग टॉप 10 में आते हैं फूड प्रोडक्शन के मामले में। जब हम लोग टॉप 10 में फूड प्रोडक्शन के मामले में आ रहे हैं तो हमारी जो रैंक है वो नेपाल, बांग्लादेश और म्यांमार जैसी कंट्री से नीचे कैसे हो सकती है। और आपको बता दें इंडिया की जो लेटेस्ट रैंकिंग है, ये रैंक याद रखना, इंडिया की रैंक 107 कंट्री में नाइन्टी फोर्थ बताई गई है। और ग्लोबल हंगर इंडेक्स क्या है गाइस, तो ये रिपोर्ट हर साल पब्लिश की जाती है किसके द्वारा, मैंने आपको बताया वेल्ट हंगर हिल्फे के द्वारा और कंसर्न वर्ल्ड वाइड, वर्ल्ड वाइड के द्वारा। तो यहां से क्वेश्चन उठेगा कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है वो किसके द्वारा पब्लिश की जाती है, तो वेल्ट हंगर हिल्फे और कंसर्न वर्ल्ड वाइड। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। ये ग्लोबल लेवल पर, रीजनल लेवल पर और नेशनल लेवल पर हंगर को, भुखमरी को जो है वो ट्रैक करती है ग्लोबल हंगर इंडेक्स। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है क्योंकि देखो इसकी मेथोडोलॉजी पर हमने सवाल उठाया तो UPSC आपसे पूछेगी कि ये किस प्रकार से कंट्रीज को रैंक करती है, तो आपको ये वाला पॉइंट जो है वो पता होना चाहिए जो मैं बताने जा रहा हूं। तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स का स्कोर जो होता है वो एक फॉर्मूला के ऊपर आधारित होता है जिसमें टोटल 3 डायमेंशन होते हैं हंगर के, भुखमरी के। इनसफिशिएंट कैलोरी इंटेक, जैसे कि आप कैलोरीज के बारे में जानते होंगे गाइस कि जो भी आप खा रहे हो उसमें कुछ ना कुछ कैलोरीज होती हैं, राइट। कुछ भी आप इंटेक कर रहे हो, जैसे सिवाय कुछ चीज़ों को छोड़कर, जैसे कि ग्रीन टी हो गया तो इस, इसमें कोई कैलोरी वगैरह नहीं होती, और, और मेरे ख्याल से शायद ब्लैक कॉफ़ी में भी कोई कैल-, कैलोरी वगैरह नहीं होती है। तो ऐसी कुछ कुछ ऐसे होते हैं जिसमें कैलोरी नहीं होती, बट जैसे अगर आप रोटी खा रहे हो तो उसमें बहुत ज़्यादा कैलोरी होती है। मेरे ख्याल से दो रोटी में करीब 170-180 कैलोरीज के आसपास होती है, यानी कि, अ, 90-100 कैलोरी एक रोटी में हो जाती है। तो ऐसी कैलोरीज हम लोग को इस प्रकार की देखने को मिलती है। तो अगर जो बच्चे या जो लोग कैलोरी का प्रॉपर तरीके से इंटेक नहीं कर रहे हैं, इनसफिशिएंट कैलोरी इंटेक जिनमें देखने को मिल रहा है, तो वो उस फैक्टर को इसमें इंक्लूड किया जाता है। चाइल्ड अंडर न्यूट्रिशन, यानी कि जिस कंट्री के अंदर बच्चे कुपोषित हैं, राइट। चाइल्ड मॉर्टेलिटी, यानी कि जिस कंट्री के अंदर 5 साल से कम की उम्र के बच्चों की मौतें हो रही हैं। तो ये चीज हमें इस प्रकार के 3 डायमेंशन के ऊपर आधारित एक फॉर्मूला रहता है जिसके आधार पर ये रैंकिंग जो है वो रिलीज की जाती है। इसमें 4 कंपोनेंट इंडिकेटर्स होते हैं, जैसे कि पहला अंडर नरिशमेंट। अंडर नरिशमेंट इसमें पॉपुलेशन यानी कि एक कंट्री की पॉपुलेशन का कित-, कितना ऐसा हिस्सा है, कितना ऐसा शेयर है जो कि अंडर नरिश्ड है, यानी कि कुपोषित है, जो कि इनसफिशिएंट कैलोरी इंटेक को रिफ्लेक्ट करता है, यानी कि वो लोग प्रॉपर पर्याप्त मात्रा में कैलोरीज जो है वो नहीं ले रहे हैं जिन, जितनी कैलोरीज की एक बॉडी को आवश्यकता होती है। चाइल्ड वास्टिंग दूसरा इंडिकेटर, इसमें हमें क्या देखने को मिलता है कि एक कंट्री में 5 साल से कम की उम्र के बच्चे जो हैं वो वास्टेड कितने हैं, राइट। मतलब कि उन वास्टेड का मतलब ये होता है कि लो वेट फॉर हाइट, यानी कि उनकी हाइट के मुकाबले उनका जो वजन है वो कम है, राइट। तो ये एक्यूट अंडर न्यूट्रिशन को, तीव्र कुपोषण को जो है वो रिफ्लेक्ट करता है ये वाला इंडिकेटर। तीसरा इंडिकेटर चाइल्ड स्टंटिंग, इसमें 5 साल से कम की उम्र के बच्चे कितने स्टंट हैं उसको चेक किया जाता है, यानी कि उनकी एज के कंपैरिजन में उनकी हाइट कम रहती है, राइट, तो उनको देखा जाता है। और ये क्रॉनिक अंडर न्यूट्रिशन को, दीर्घकालिक कुपोषण को जो है वो दर्शाता है ये वाला चाइल्ड स्टंटिंग वाला इंडिकेटर। अब चाइल्ड मॉर्टेलिटी यानी कि 5 साल से कम की उम्र के बच्चों की कितनी मौतें हो रही हैं, मॉर्टेलिटी रेट क्या है, तो इसको देखा जाता है। तो ये चार इंडिकेटर, तीन डायमेंशन, इनके ऊपर आधारित फॉर्मूला को लगाकर ये रिपोर्ट जो है वो प्रस्तुत की जाती है। और ग्लोबल हंगर इंडेक्स की रैंकिंग जो कंट्रीज की होती है वो 100 पॉइंट स्केल पर होती है, 0 टू 100 पर रैंकिंग, स्कोर रैंकिंग होती है इनकी। 0 का मतलब यानी कि जिस भी कंट्री 0 के नजदीक है, इसका मतलब कि वहां पर हंगर की कोई समस्या नहीं है, भुखमरी की कोई समस्या नहीं है। और जिस कंट्री का स्कोर 100 के करीब है तो मतलब उस कंट्री में जो बहुत बुरी स्थिति है, यानी कि हंगर बहुत ज्यादा है, भुखमरी बहुत ज्यादा है। Value less than 10 reflects low hunger, जिस कंट्री का स्कोर 10 से कम रहता है यानी कि उस कंट्री के अंदर भुखमरी कम है। 20 से 34.9 का जो इंडिकेटर है मतलब सीरियस हंगर कहता है, यानी कि बहुत ज्यादा समस्या है उस कंट्री के अंदर भुखमरी की। 35 टू 49.9 इसका मतलब अलार्मिंग, यानी कि ध्यान देने की आवश्यकता है कि बहुत ज्यादा हंगर जो है वो बढ़ रहा है। 50 या उससे ज्यादा तो मतलब है एक्सट्रीमली अलार्मिंग, मतलब कि हालत खराब है, जल्दी से जल्दी मेजर लो वरना कंट्री के अंदर स्थिति खराब हो जाएगी। और इसकी रिपोर्ट में क्या-क्या चीजें सामने आई, तो इंडिया बताया जा रहा है कि इंडिया के अंदर बहुत ज्यादा वास्टेड बच्चे हम लोग को 5 साल से कम की उम्र के देखने को मिलते हैं पूरे दुनिया भर। पॉइंट टू बी नोटेड, ये मेंस में आप उपयोग करेंगे, इसके बारे में पहले भी मैं आपको बता चुका हूं, राइट, कि हमारी कंट्री में वास्टेड बच्चे बहुत ज्यादा हैं। इसका मतलब है कि हमारी कंट्री के अंदर एक्यूट अंडर न्यूट्रिशन, तीव्र कुपोषण हमें देखने को मिल रहा है। इंडिया का स्कोर 27.2 बताया जा रहा है, सीरियस कैटेगरी में इंडिया को रखा गया है। बताया जा रहा है कि जो क्षेत्र हम लोग को south east, south eastern Asia के देखने को मिलते हैं, तो हमारे से पीछे मात्र दो ही कंट्री हैं, तिमोर लेस्ते, अफगानिस्तान, तीन मतलब तिमोर लेस्ते, अफगानिस्तान और नॉर्थ कोरिया, और लीस्ट फोर में हम लोग आते हैं। यानी कि south east, south eastern Asia का जो पूरा क्षेत्र है उसमें सबसे नीचे से चौथे नंबर पर हम आ रहे हैं, ऐसा इस रिपोर्ट ने बताया है। इंडिया के अंदर चाइल्ड स्टंटिंग का रेट 37.4% का है, चाइल्ड वास्टिंग का 17.3% का है, अंडर नरिशमेंट रेट इंडिया के अंदर 14% का है और चाइल्ड मॉर्टेलिटी का रेट 3.7% का है। तो ये रेट्स ध्यान में रखना, ये स्टेट सिविल सर्विसेज में ये रेट्स आपसे पूछे जा सकते हैं और UPSC की आप अगर तैयारी करें तो भी एक बार देख लो कि ये वाला टॉपिक जो है वो काफी ज्यादा हाईलाइट हो गया न्यूज में, तो इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये है पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसकी आपको एक अच्छी जानकारी होनी चाहिए। अब हम लोग डिस्कस करेंगे इंश्योरेंस अमेंडमेंट बिल 2021 के बारे में। बहुत ध्यान से सुनना, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट अगेन ये टॉपिक है।
तो राज्यसभा के अंदर ये बिल पास हुआ है, इंश्योरेंस अमेंडमेंट बिल 2021। इस बिल के की फीचर्स हम लोग जानेंगे। तो ये बिल किस पर्टिकुलर कानून को अमेंड कर रहा है? इंश्योरेंस एक्ट 1938 को, अ, जो है वो अमेंड कर रहा है, संशोधित कर रहा है ये बिल, राइट। इसमें बताया जा रहा है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है हमारी कंट्री में, फॉरेन इन्वेस्टमेंट उसको बढ़ाने के ऊपर ये बिल हमें देखने को मिल रहा है कि इन-, इंडिया की इंश्योरेंस कंपनी जो है उसमें फॉरेन इन्वेस्टमेंट ज्यादा से ज्यादा है, उसके लिए ये बिल है। ये बिल जो लिमिट हम लोग को फॉरेन इन्वेस्टमेंट की देखने को मिलती है इंडिया की इंश्योरेंस कंपनी या इंडिया के इंश्योरेंस सेक्टर में, जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट के ऊपर लिमिट लगाई हुई है तो वो 49% थी, इसको बढ़ाकर 74% किया जा रहा है। Point to be noted, directly ये प्रीलिम्स में और मेंस में आप लिख सकते हैं इसको, प्रीलिम्स में तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन आ सकता है कि अभी एट प्रेजेंट लिमिट क्या है इंडिया के अंदर इंश्योरेंस सेक्टर की फॉरेन इन्वेस्टमेंट की लिमिट, तो वो अभी 49% है, ये बिल लाया गया, इसको बढ़ाकर 74% किया जा रहा है। और ओनरशिप और कंट्रोल के रिस्ट्रिक्शंस भी हटाए जा रहे हैं इस बिल के थ्रू। इसमें बताया जा रहा है कि कंट्रोल जो होगा वो फॉरेन कंपनीज के पास चला जाएगा, यानी कि फॉरेन कंपनीज भारी मात्रा में अगर इन्वेस्टमेंट करेंगी, यानी कि 74% तक जब इन्वेस्टमेंट करेंगी इंश्योरेंस सेक्टर के अंदर, इंश्योरेंस कंपनी के अंदर, तो ओनरशिप तो दे दी जाएगी फॉरेन कंपनीज को, बट ये चीज ध्यान में रखी गई है कि इसके जो डायरेक्टर्स होंगे, जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं ना कंपनी के, उस डायरेक्टर में से मेजोरिटी डायरेक्टर्स ऐसे होने चाहिए जो इंडियन रेसिडेंट्स होने चाहिए, यानी कि इंडिया के अंदर रह, होने चाहिए, यानी कि उनके पास इंडियन पासपोर्ट होना चाहिए, राइट, मेजोरिटी ऑफ डायरेक्टर्स के पास, राइट, जो कि, अ, लॉ ऑफ लैंड में कवर किए जाएंगे, यानी कि कोई भी घोटाला आता है एटलीस्ट हम लोग उनको पकड़ तो सकें, राइट, उनके ऊपर उनको कंट्रोल तो कर सकें, पता लगे घोटाला करके भाग गए फिर क्या, फिर तो दिक्कत हो जाएगी। तो इसलिए इंडियन रेसिडेंट्स की मेजोरिटी डायरेक्टर्स में होने की आवश्यकता जो है वो जताई गई है इस बिल के अंदर। तो ये चीज यहां पर बताई गई। और इस बिल का महत्व क्या है, तो सीधी सीधी सी बात है, सिंपल सी बात है, जब फॉरेन इन्वेस्टमेंट ज्यादा आएगा, पैसा ज्यादा लगाए, लगाने के लिए अलाउ कर दिया जाएगा इंडिया की इंश्योरेंस कंपनीज में 74% तक पैसा लगाने की बात की जा रही है, तो पैसा लगाया जाएगा तो इंप्रूवमेंट भी अच्छा खासा होगा, राइट, क्योंकि आज की डेट में इंश्योरेंस सेक्टर की बहुत हालत खराब है, राइट, तो वहां पर और भी, और जैसे बाहर से पैसा लगाएंगी कंपनीज वगैरह तो ऑल ओवर द वर्ल्ड नई नई टेक्नोलॉजीज क्या क्या चल रही हैं इंश्योरेंस सेक्टर को इंप्रूव करने के लिए, क्या क्या तौर तरीके चल रहे हैं, तो उसको भी लेकर आएंगे, तो आइडिया भी आएगा इन्वेस्टमेंट के साथ साथ एक अच्छा, तो ये वाली चीज है। तो ये सब फायदे जो है वो इसमें देखने को मिलेंगे, बताया जा रहा है। और इंश्योरेंस कंपनी जो है, जो कि आज की रेट में लिक्विडिटी की प्रॉब्लम फेस कर रही है, मतलब कि कैपिटल, उनके पास कैपिटल की बहुत ज्यादा कमी है, पैसा नहीं है, राइट, और ये उनको मदद करेगी अपनी कैपिटल रिक्वायरमेंट को ग्रो करने में, पैसा आएगा तो। और इसके बैकग्राउंड की बात करें तो फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो इंश्योरेंस सेक्टर में हमें देखने को मिलता है, तो वो पहली बार फॉरेन इन्वेस्टमेंट इंश्योरेंस सेक्टर में अप्रूव किया गया था या परमिट किया गया था पहली बार सन 2000 में, 26% तक इसको अप्रूव किया गया था। फिर बाद में इस कानून को अमेंड किया 2015 में, फिर 49% लिमिट कर दी गई और अभी लिमिट बढ़ाकर इस बिल के थ्रू 74% की जा रही है। तो ये वाली चीज आप थोड़ी सी ध्यान में रखिएगा। तो ये था पूरा ओवरऑल टॉपिक जिसका आपको एक अच्छा ज्ञान, अच्छा आइडिया होना चाहिए। और इसी के साथ अपना पूरा टॉपिक जो है वो फिनिश होता है, ये वाला लेक्चर 23 मार्च का।
और आ, मैंने आपको जितने भी टॉपिक्स पढ़ाए अगर आपको अच्छे से क्लियर हुए हैं तो लाइक का बटन जरूर हिट कीजिएगा, नए आए हैं आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर गाइस जरूर कीजिएगा लेक्चर को। और हाईली रिकमेंडेड 2021 UPSC civil services की टेस्ट सीरीज अवेलेबल हो गई है, राइट। तो आप इसको डेफिनेटली ज्वाइन करें अगर आप UPSC 2021 में अपीयर होने वाले हैं। 15 सब्जेक्ट वाइज टेस्ट, 10 फुल लेंथ टेस्ट और हर एक टेस्ट का डिटेल सोल्यूशन आपको दिया जाएगा। बाइलिंगुअल टेस्ट हैं, इंग्लिश हिंदी दोनों में, हर टेस्ट 100-100 क्वेश्चंस के हैं। डेली टारगेट्स आपको दिए जा रहे हैं कि आपको हर दिन जो है वो क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, जिससे कि आप, अ, मतलब, अ, UPSC civil services exam से पहले पहले अपना सिलेबस भी कंप्लीट कर लें और उसको अच्छे से टेस्ट भी कर लें, देख भी लें कि आपका लेवल जो है वो कितना है, राइट, टेस्ट देकर। और काफ़ी कम फीस में ये टेस्ट जो है वो आपको अरेंज करवाया जा रहा है, मात्र 1299 की फीस है। और इसको अगर आपको ज्वाइन करना है या इससे रिलेटेड कोई और अगर आपको जानकारी चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं nine seven one three two eight two eight three eight, ये मेरा नंबर है। इस पर व्हाट्सएप या टेलीग्राम करके आप मुझसे कांटेक्ट कर लीजिए, मेरा रिप्लाई आपके पास विद इन 24 आवर्स आ जाएगा। सीसेट का कोर्स भी आपके लिए अवेलेबल है, हिस्ट्री का कंप्लीट कोर्स आपके लिए अवेलेबल है, Sociology Optional क्लासेस आपके लिए अवेलेबल हैं। तो ये सब चीज़ें आप ले सकते हैं। और पीडीएफ पैकेज जो है Current Affairs का, ये आप ज्वाइन कर सकते हैं। मात्र 100 रुपीज़ पर मंथ की इसकी फीस है। आपको डेली लेक्चर्स की पीडीएफ प्रोवाइड की जाती है, आपको हैंड आउट नोट्स मिलते हैं, आपको वीकली कंपाइलेशन प्रोवाइड किया जाता है वीकली रिवीजन के लिए पीडीएफ्स का, और आपको मंथली मैगजीन दी जाती है। इतना सब कुछ मात्र 100 रुपीज़ पर मंथ की फीस में। एक ऑफर भी चल रहा है। और अगर आपको Current Affairs के क्वेश्चन चाहिए प्रैक्टिस करने के लिए तो वो फैसिलिटी भी आपके लिए अवेलेबल है, तो उसको भी आप ले सकते हैं। तो ये सब चीज़ें हैं जिसके बारे में मुझे आपको बताना था। और कोई भी समस्या है तो मैंने आपको बता ही दिया कॉन्टैक्ट नंबर, तो उस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉल मत कीजिएगा, व्हाट्सएप या टेलीग्राम के थ्रू आप मुझे मैसेज करके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। विद इन 24 आवर्स मेरा रिप्लाई आपके पास आ जाएगा। तो चलो अब हम लोग मिलेंगे कल के लेक्चर में, तब तक के लिए bye bye, take care, have a great day ahead, tata.